Today, after discussion, we signed a memorandum of understanding that La Liga will start their football academy in Bengal very soon.
आज चर्चा के बाद हमने एक करार पर दस्तखत किए कि बंगाल में ला Liga जल्द ही एक football academy खोलेगा। हम देखना चाहते हैं कि ला Liga Bengal से भी मेसी या Ronaldo तैयार करे।
Mamata Banerjee football में स्पेन की जादूगरी को कोलकाता में लाना चाहती हैं, एक ऐसा शहर जिसका दिल इस खेल के लिए धड़कता है। ला लीगा के प्रेसिडेंट हावियर तेबास और ममता बनर्जी ने एक समझौते पर दस्तखत किए। इस मौके पर पूर्व क्रिकेट कप्तान सौरव गांगुली के अलावा मोहन बगान, ईस्ट बंगाल और मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब के नुमाइंदे भी थे। गांगुली परिवार के साथ छुट्टियां बिताने के लिए लंदन से खास इस मौके के लिए वहां पहुंचे। उनकी मौजूदगी से सियासी अटकलबाजियां फिर से शुरू हो गई हैं। हालांकि मुख्यमंत्री ने पहले ही ऐलान कर दिया था कि सौरव इसमें शामिल होंगे। BJP ने इस मुलाकात पर सवाल उठाए।
हम लोग देखे हैं कि सौरव गांगुली को बार बार नबान्नो में वो बुलाते हैं। जब बीसीसीआई से सौरव गांगुली का जब मियाद, उनका जब टर्म खत्म हो गया तो तब भी बहुत राजनीति किए मुख्यमंत्री। लेकिन सौरव गांगुली को जब ब्रांड एम्बेसडर बनाना का जब टाइम आता है, बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर, तो सौरव गांगुली का बात ही उनका याद नहीं आता है।
सौरव गांगुली जो दादा के नाम से मशहूर हैं, वो बंगाल में खेलों के सबसे बड़े ब्रांड एम्बेसडर हैं और फुटबॉल से भी गहरा नाता है। बीसीसीआई अध्यक्ष बनने के बाद उन्होंने हितों के टकराव से बचने के लिए एटीके मोहन बागान से इस्तीफा दे दिया था। 2021 में बंगाल विधानसभा चुनावों से पहले खबर गर्म थी कि वो BJP में शामिल होंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। उनके ममता बनर्जी के साथ भी करीबी रिश्ते हैं, जिससे कई बार कयास लगते हैं कि वो तृणमूल में जा सकते हैं। गांगुली ने अब तक सियासत से दूरी बनाई हुई है और खुद को सिर्फ क्रिकेट की कमेंट्री और खेल प्रशासन तक ही सीमित रखा है। सौरव गांगुली इस बात से इनकार करते रहे हैं कि वो राजनीति में आएंगे। Bureau report, NDTV India.